Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. Rajasthan GK के वन लाइनर क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। पहला क्वेश्चन है, जाटों का प्लेटो अफलातून राजा किसे कहा जाता है? फेमस है ये, महाराजा सूरजमल को जाटों का प्लेटो कहा जाता है। राजस्थान में दो जाट रियासतें थीं, भरतपुर और धौलपुर। भरतपुर और धौलपुर। तो भरतपुर के ही संस्थापक माने जाते हैं महाराजा सूरजमल, ठीक है, और इन्हें अफलातून राजा और जाटों का प्लेटो कहा जाता है। 1803 में भरतपुर में किस शासक ने अंग्रेज सेनापति लॉर्ड लेक से संधि की थी? ये लॉर्ड लेक वही हैं जो भरतपुर के किले लोहागढ़ किले को जीत नहीं पाए थे। तो भरतपुर के शासक थे रणजीत सिंह, इन्होंने लॉर्ड लेक से संधि की थी 1803 में। कब की थी? 1803 में। किस शासक के शासनकाल में अंग्रेजों ने प्रथम बार भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग पर अधिकार कर लिया था? तो बलवंत सिंह के शासनकाल में। किस शासक के शासनकाल में प्रथम बार भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग पर अधिकार कर लिया था? बलवंत सिंह के शासनकाल में। भरतपुर के किस शासक के नाबालिग होने के कारण शासन कार्य पॉलिटिकल एजेंट मॉरिसन के हाथ में था? करेक्ट आंसर होगा जसवंत सिंह। ये नाबालिग थे, इसके कारण पॉलिटिकल एजेंट मॉरिसन के हाथ में भरतपुर का शासन कार्य था। भरतपुर का वह शासक जिसके शासनकाल में नमक समझौता हुआ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नमक समझौता अठारह में हुआ और जसवंत सिंह के शासनकाल में यह हुआ था। भरतपुर का वह शासक जिसने अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में पूर्वी राजपूताने के राज्यों के पॉलिटिकल एजेंट का कार्यालय धौलपुर से भरतपुर स्थानांतरित कर दिया था, वो थे राम सिंह। किस शासक ने शासन अधिकार सुपुर्द करने से पूर्व भरतपुर की सेना का प्रयोग सोमालीलैंड, तिब्बत, प्रथम विश्व युद्ध आदि में किया? तो वो थे किशन सिंह। भरतपुर के जाटों का अंतिम शासक कौन था? बृजेंद्र सिंह भरतपुर के जाटों के अंतिम शासक थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बृजेंद्र सिंह ने अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए 31 जुलाई 1947 को। 31 जुलाई 1947 को बृजेंद्र सिंह ने अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए थे। झालावाड़ रियासत का पहला शासक जिसने अंग्रेजों से संधि की, तो राज राणा मदन सिंह। ये झालावाड़ रियासत के पहले शासक थे राज राणा मदन सिंह, इन्होंने अंग्रेजों से संधि की थी।
झालावाड़ का वह शासक जिसने अठारह ईस्वी में गोद लेने का अधिकार दिया था, पृथ्वी सिंह ने अठारह ईस्वी में गोद लेने का अधिकार दिया था। झालावाड़ का वह शासक जो 1911 ईस्वी के दिल्ली दरबार में सम्मिलित हुआ तो वो थे भवानी सिंह। वह शासक जिसने 1930 ईस्वी के गोलमेज सम्मेलन में एक दर्शक के रूप में भाग लिया, राजेंद्र सिंह। झालावाड़ का वह शासक जो सुधारक उपनाम से कविताएँ लिखता था, राजेंद्र सिंह सुधारक उपनाम से कविताएँ लिखते थे। झालावाड़ के ये शासक थे। करौली के यादव वंश की स्थापना किसने की थी? विजयपाल ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अर्जुन पाल ने तेरह ईस्वी में कल्याणपुर बसाया, जिसे वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? करौली के नाम से। करौली में मदन मोहन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो गोपाल पाल ने करौली में मदन मोहन मंदिर का निर्माण करवाया था। करौली का वह शासक जिसने अंग्रेजों से 9 नवंबर 1817 में संधि की थी, महाराजा हरवच्छपाल सिंह, इन्होंने 9 नवंबर 1817 में संधि कर ली थी। करौली के ये शासक थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। करौली का वह शासक जिसे ब्रिटिश सरकार ने Grand Commander of the Order of Star of India की उपाधि दी थी, मदन पाल को। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट। करौली का वह शासक जिसे ब्रिटिश सरकार ने Grand Commander of the Order of Star of India की उपाधि दी, वो थे मदन पाल। किस शासक के आग्रह पर स्वामी दयानंद सरस्वती पहली बार अठारह में राजस्थान आए थे? तो वो थे मदन पाल के आग्रह पर। करौली का वह शासक जिसने द्वितीय विश्व युद्ध में अंग्रेजों की मदद ली, भोमपाल। करौली का अंतिम शासक कौन था? गणेश पाल करौली के अंतिम शासक थे। शिलालेखों में राम का प्रतिहार किसे कहा गया है? नागभट्ट प्रथम को राम का प्रतिहार कहा गया है। प्रतिहार वंश का वह शासक जिसने राजधानी मंडोर से मेड़ता स्थानांतरित करी थी, नागभट्ट प्रथम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। प्रतिहार वंश का वह शासक जिसने राजधानी मंडोर से मेड़ता स्थानांतरित करी थी, नागभट्ट प्रथम थे। घटियाला और मंडोर में जय स्तंभ किसने स्थापित किए? तो राजा कुक्कुक ने घटियाला और मंडोर में जय स्तंभ स्थापित किए थे। जालौर के प्रतिहार वंश का प्रारंभ नागभट्ट प्रथम ने किया था। ग्वालियर अभिलेख में नागभट्ट प्रथम के लिए किस उपाधि का उल्लेख मिलता है? नारायण। अच्छा क्वेश्चन है। ग्वालियर अभिलेख में नागभट्ट प्रथम के लिए नारायण उपाधि का प्रयोग मिलता है। प्रतिहार वंश का वह शासक जिसने गौड़ और बंगाल के शासकों को पराजित किया तो वो है वत्सराज। वत्सराज को प्रतिहार वंश का प्रतापी शासक माना जाता है।
किस प्रतिहार शासक के शासनकाल में उद्यतन सूरी ने जालौर में कुवलय माला की रचना करी थी? तो वत्सराज के शासनकाल में कुवलय माला नामक ग्रंथ लिखा गया था, कुवलय माला जालौर में, और इसके रचनाकार कौन थे? उद्यतन सूरी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुवलय माला के रचनाकार थे उद्यतन सूरी। हरिवंश पुराण के रचयिता कौन है? आचार्य जिनसेन। आचार्य जिनसेन ये हरिवंश पुराण के रचनाकार हैं। ग्वालियर प्रशस्ति जिसे आंध्र, आनर्त, मालव, किरात, तुरुष्क, वत्स, मत्स्य आदि प्रदेशों का विजेता बताती है। वत्सराज को ग्वालियर प्रशस्ति आंध्र, आनर्त, मालव, किरात, तुरुष्क, वत्स, मत्स्य आदि प्रदेशों का विजेता बताती है। किस शासक के चांदी और तांबे के सिक्कों पर आदि बराह विरुद्ध का प्रयोग मिलता है? तो आदि बराह जो मिलता है वो मिहिर भोज के लिए मिलता है, मिहिर भोज के लिए मिलता है। मिहिर भोज के जो सिक्के हैं उन पर आदि बराह लिखा हुआ मिलता है। कर्पूर मंजरी के रचयिता राजशेखर किसके दरबार की शोभा बढ़ाते हैं? तो वो है महेंद्रपाल। कर्पूर मंजरी के जो रचयिता हैं राजशेखर, वो महेंद्रपाल के दरबार की शोभा बढ़ाते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजोगढ़ अलवर के प्रतिहार किन शासकों के सामंत थे? कन्नौज के रघुवंशी शासकों के सामंत थे राजोगढ़ अलवर के प्रतिहार। आबू के परमार वंश का संस्थापक कौन था? धूमराज आबू के परवार परमार वंश का संस्थापक था। आबू में आदिनाथ के भव्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विमल शाह ने आदिनाथ के भव्य मंदिर का निर्माण आबू में करवाया था। कीर्ति कौमुदी नामक ग्रंथ का रचयिता सोमेश्वर किसका राजकवि था? धारावर्ष का राजकवि था सोमेश्वर, और जिसने कौन सा ग्रंथ लिखा था? कीर्ति कौमुदी। मालवा के परमारों की मूल उत्पत्ति कहाँ हुई थी? तो आबू में मालवा के परमारों की मूल उत्पत्ति मानी जाती है। मालवा के परमारों की जो राजधानी थी वो भी आबू ही को ही माना जाता है। मेवाड़ का शासक जिसने चालुक्य शासक तेलप द्वितीय को छह बार पराजित किया परंतु सातवीं बार उससे पराजित हुआ, वह है शक्ति कुमार। कवि ब्रश के उपनाम से किसे जानते हैं? तो राजा मुंज को कवि ब्रश के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजा ब्रश, इन, राजा मुंज, इनको कवि ब्रश के उपनाम से जाना जाता है। नव सहसांक चरित के रचयिता कौन है? पदम गुप्त नव सहसांक चरित के रचयिता हैं। अभिधान माला के रचयिता हैं हलायुध। सरस्वती कंठावरण, राज मृगांक, विद्युजन मंडल, समरांगण, श्रृंगार मंजरी, कर्म कूर्म शतक आदि जो कथाएं हैं उनके रचयिता हैं राजा भोज। राजा भोज। बल्लभ, मेरुतुंग, वररुचि, सुबंधु, अमर राजशेखर, माघ, धनमाल, मानतुंग आदि दरबारी कवि थे राजा भोज के।